तो दोस्तों डेमो आपने देखा, तो नमस्कार दोस्तों, all dish info YouTube channel में आपका स्वागत है। मैं हूं सीताराम। दोस्तों कैसे हैं? बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों airtel ने एक और नया सेट टॉप बॉक्स लॉन्च किया है, जिसका दोस्तों डेमो मैंने आपको यहाँ दे दिया है। अब बात करते हैं दोस्तों, ये जो सेट टॉप बॉक्स लॉन्च हुआ इसमें क्या डी डी फ्रीज के लिए लॉन्च हुआ है, क्या रिचार्ज वाले के लिए लॉन्च हुआ या कंपनी airtel के लिए ही लॉन्च हुआ, तो सारी चीज़ें दोस्तों आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों ये सेट टॉप बॉक्स अभी नया नया मेरे पास आया है और इस सेट टॉप बॉक्स में दोस्तों आप जो कंपनी नया कनेक्शन देती है, जैसे नए कनेक्शन के साथ छतरी मिलती है, एलएम भी मिलता है, वायर मिलता है और वन मैं एक महीने के लिए जो पैकेज देती है कंपनी, कोई सा भी पैकेज अगर देती है उसके साथ दोस्तों ये सेट टॉप बॉक्स है। अब कई लोगों का सवाल होगा कि ये जो सेट टॉप बॉक्स है, क्या ये set top box F T channel देगा हमें डी डी फ्रीज के लिए? तो सबसे पहले दोस्तों सेट टॉप बॉक्स के साथ जो सामान मिलता है, तो मेरे पास सेट टॉप बॉक्स है तो इसमें एक सेट टॉप बॉक्स मिलेगा, बहुत छोटा सेट टॉप बॉक्स है। रिमोट आपका वही रहेगा, एडोप्टर की साइज थोड़ी सी बड़ी कर दी है, एच डी एम आई केबल आपको मिलेगा, दो सेल आपको मिलेंगे। ये तो दोस्तों मैंने आपको सेट टॉप बॉक्स के अनबॉक्सिंग करके आप बता दिए कि सेट टॉप बॉक्स इस तरह का सेट टॉप बॉक्स है। इसे दोस्तों आप एफ टी चैनल्स इसमें नहीं देख सकते हैं। इसमें एफ टी चैनल्स देखने का जो प्रोसीजर है वो नेक्स्ट वीडियो में लाऊंगा कि कैसे आप इसमें एफ टी चैनल का प्लान ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप इस सेट टॉप बॉक्स को परचेज करते हो तो आपको इसमें रिचार्ज देना होगा, यानी एक महीने के लिए तो दोस्तों ये फ्री आएगा, उसके बाद में आपको पर मंथ का रिचार्ज देना होगा। ये रिचार्ज वाला सेट टॉप बॉक्स है, अभी नया निकला है, इसलिए दोस्तों मैंने कहा थोड़ा सा डेमो आपको दे देता हूँ, थोड़ा सा वीडियो बना देता हूँ ताकि आपको भी पता रहे कि airtel ने अभी बिल्कुल एक बहुत ही अच्छा लुकिंग वाला सेट टॉप बॉक्स लॉन्च किया है। अब दोस्तों सवाल ये भी होगा कि ये सेट टॉप बॉक्स क्या एच डी बॉक्स है या नॉर्मल बॉक्स है? ये सही पूछा आपने दोस्तों, ये full H D set top box है और इस सेट टॉप बॉक्स में दोस्तों आप एच डी एम आई कनेक्ट करके आप सब बड़े से बड़े टीवी में भी आप दोस्तों इसमें बिल्कुल फुल एच डी में चैनल्स देख सकते हैं। तो दोस्तों एच डी सेट टॉप बॉक्स की मैंने यहाँ पूरा अनबॉक्सिंग बता दिया है। अब दोस्तों इसके बारे में आगे जानकारी लेते हैं। तो इसका दोस्तों मैं नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा कि इसमें हम जो एफ टी चैनल्स कैसे एक्टिवेट कराएंगे। अभी तो फ़िलहाल दोस्तों इस सेट टॉप बॉक्स में आपको जो कंपनी वन मंथ का पैकेज देती है उसके साथ में ही दोस्तों ये सेट टॉप बॉक्स लॉन्च है। तो उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो को आप दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना जरूर ना भूलें ताकि आने वाली वीडियो और अपडेट की जानकारी आपको मिले। अगर दोस्तों इस वीडियो में आपको कुछ पूछना, कुछ आपके सवाल हैं तो मुझे comment करना, मैं आपकी पूरी हेल्प करूँगा।